अभी तक हम लोगों ने uniform motion या फिर मोशन विथ uniform वेलोसिटी के बारे में बात करी है। मोशन विथ uniform वेलोसिटी या फिर uniform motion क्या होता है? अगर कभी किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी पूरी तरह से कांस्टेंट है, अगर किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी पूरी तरह से कांस्टेंट होती है तो उस मोशन को हम बोला करते हैं uniform motion. We use to call it uniform motion. हाँ, उसे हम बोलेंगे एक ऐसा मोशन जो कि बिल्कुल uniform है, या फिर इसे आप मोशन विथ uniform वेलोसिटी भी कहा करते हैं। लेकिन प्रैक्टिकली क्या होता है बच्चों, it is very difficult to keep the velocity constant. Velocity को बिल्कुल कांस्टेंट रख पाना बहुत मुश्किल हो पाता, होता, हो पाता है। वेलोसिटी बड़ी ज-, आसानी से बड़ी जल्दी चेंज हो जाती है। It is very difficult to maintain the velocity constant. आप जानते हैं, देखिए वेलोसिटी जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। हम सब लोग जानते हैं कि वेलोसिटी जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी, और वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है बच्चों, एक ऐसी क्वांटिटी होती है जिसका मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। ये एक ऐसी क्वांटिटी होती है जिसका मैग्नीट्यूड भी होता है और क्या होता है बच्चों, डायरेक्शन, दोनों होते हैं। अब अगर मान लीजिए आपने उसकी, अ, मैग्नीट्यूड में चेंज ला दिया या डायरेक्शन में चेंज ला दिया या दोनों में चेंज ला दिया तो वेलोसिटी जो है वो चेंज हो जाएगी। मैं एग्जांपल समझाता हूँ। सपोज कीजिए कि कोई ऑब्जेक्ट जो है बच्चों वो 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से इधर जा रहा था और बाद में उसकी वेलोसिटी जो है बच्चों हमने 11 मीटर पर सेकंड कर दी। मैंने डायरेक्शन वही की वही रखी लेकिन मैग्नीट्यूड को चेंज कर दिया। पहले वो ऑब्जेक्ट जो था बच्चों वो 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से जा रहा था और मैंने क्या करा, उसकी डायरेक्शन को वही का वही रखकर मैंने उसकी वेलोसिटी को 11 मीटर पर सेकंड कर दिया। तो magnitude has been change. Likewise मान लीजिए पहले वो 10 मीटर की स्पीड से इधर जा रहा था और बाद में मैंने उससे 11 मीटर पर सेकंड की स्पीड से इधर कर दिया, या फिर पहले वो 10 मीटर की स्पीड से इधर जा रहा था और बाद में मैंने उसको 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से इधर कर दिया। अगर मैंने मैग्नीट्यूड में चेंज लाया, अगर मैंने डायरेक्शन में चेंज लाया या मैंने दोनों में चेंज लाया तो जो वेलोसिटी है बच्चों वो चेंज हो जाएगी। और इसीलिए हम बोलते हैं कि वेलोसिटी को कांस्टेंट रख पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि देखिए अगर मैं सड़क पर साइकिल चला रहा हूँ तो क्या होगा कि मैं सड़क पर साइकिल चला रहा हूँ, लेकिन अगर हल्का सा भी बेंड मैंने साइकिल को किया, हल्का सा भी, भले फिर वो 1 डिग्री से क्यों नहीं हो, मैंने डायरेक्शन चेंज कर दी, और अगर डायरेक्शन चेंज कर दी तो वेलोसिटी लाजमी है बच्चों चेंज हो जाएगी, है ना। इवन जैसे अगर मान लीजिए हम किसी सर्कल में घूम रहे हैं, मान लीजिए अगर हम किसी सर्कल में घूम रहे हैं, बिल्कुल एक जैसी स्पीड से घूम रहे हैं, बिल्कुल एक जैसी स्पीड से हम सर्कल में घूम रहे हैं, लेकिन क्या होगा, हम डायरेक्शन लगातार चेंज कर रहे हैं, अभी डायरेक्शन ऐसी है, फिर डायरेक्शन ऐसी है, फिर डायरेक्शन ऐसी है, फिर डायरेक्शन ऐसी है, तो डायरेक्शन लगातार चेंज होती जाएगी तो वेलोसिटी जो है चेंज होती जाएगी। और अगर मैंने मेरी गाड़ी को एक्सेलरेटर दे दिया या उसको कम कर दिया तो, तो लाजमी है कि मैंने मैग्नीट्यूड भी चेंज किया तो वेलोसिटी चेंज हो जाएगी। सो, हमने जो अभी तक काम करा बच्चों वो मोशन विथ uniform वेलोसिटी था, जो कि बिल्कुल uniform वेलोसिटी से ऑब्जेक्ट चल रहा था। लेकिन प्रैक्टिकली जैसा मैंने कहा आपसे कि ये बहुत कठिन होता है to keep the velocity constant. Most of the cases you will find velocity जो है बड़ी चेंज होती है, and it can be change either by the change of magnitude और by the change of direction और by the change of magnitude and direction both.
दोनों में से किसी, तीनों में से किसी भी तरीके से वेलोसिटी चेंज हो जाती है। और अगर जब वेलोसिटी चेंज होती है बच्चों, when the velocity of an object is changing then such a motion is known as non uniform motion. When velocity is kept constant then such a motion is known as बच्चों uniform motion. लेकिन अगर वेलोसिटी चेंज होती है, और चेंज करने के जैसा कि आप ये देख रहे हैं तीन तरीके हैं, इनमें से किसी भी तरीके से अगर वेलोसिटी चेंज हो गई, such a motion is known as non uniform motion. So now we people shall talk about non uniform motion. So what is mean by non uniform motion? When velocity of an object is not constant, when velocity of an object is changing, अगर कभी वेलोसिटी चेंज हो रही है, अगर वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, तो इस तरह का मोशन कहलाता है बच्चों non uniform motion, असमान गति इसे हिंदी में कहा जाता है, या फिर इसे एक और तरीके से नाम दिया जाता है, either you say non uniform motion और it is also known as accelerated motion. इसे हम बोला करते हैं एक्सिलरेटेड मोशन। क्या कहा करते हैं? एक्सिलरेटेड मोशन भी इसे नाम दिया था। When velocity of an object is changing then such a motion is known as accelerated motion. और यहीं से हमारे पास में एक नया टर्म आता है बच्चों, वो होता है acceleration. How acceleration is defined? Acceleration जो होता है बच्चों वो किस तरह से डिफाइंड होता है? Acceleration is basically defined as rate of change of velocity. यहाँ पर हमें क्या लेना है? We have to take rate of change of, ये ले लीजिए साहब, आपने rate of change of velocity लिया, and this change is to be taken with respect to time. आपको जो ये रेट लेना है ये किसके रिस्पेक्ट में लेना है? टाइम के रिस्पेक्ट में। जैसे आप लोगों ने डिस्टेंस के ट्रैवलिंग के रेट को बोला था स्पीड, आपने डिस्प्लेसमेंट के ट्रैवलिंग के रेट को बोला था वेलोसिटी, बिल्कुल वैसे ही बच्चों rate of change of velocity, और ये जो रेट लेना है किसके रिस्पेक्ट में लेना है? ये आपको लेना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, इसे हम बोलेंगे एक्सेलरेशन। अगर मैं मैथमेटिकली एक्सेलरेशन को बोलना चाहूँ बच्चों, how mathematically acceleration can be written, it is basically defined as change in velocity. Numerator में मैंने क्या ली बच्चों? न्यूमरेटर में मैंने ली चेंज इन वेलोसिटी, और डिनोमिनेटर में मैंने लिया बच्चों क्या? Time interval. यहाँ पर गौर कीजिए, मैंने न्यूमरेटर में ली है चेंज इन वेलोसिटी और डिनोमिनेटर में बच्चों मैंने लिया है टाइम इंटरवल। इसे हम बोला करते हैं क्या? एक्सिलरेशन। एक्सिलरेशन किस तरह से डिफाइंड होता है? कुछ इस तरह से। और मैथमेटिकली अगर मैं लिखना चाहूँ तो देखिए मैथमेटिकली जो है बच्चों एक्सिलरेशन को कुछ ऐसा लिखा जाएगा, it is given by rate of change of velocity. और देखिए ये तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि किसी भी क्वांटिटी के चेंज को अगर आपको लिखना है तो उसे आप डेल्टा से, डेल से, डी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये क्या लिया आपने? डेल्टा टी, टाइम इंटरवल, और डेल्टा वी क्या है बच्चों? चेंज इन वेलोसिटी। ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ, चलिए मैं यहाँ पर जो डेल्टा टी है it is representing time interval. ये जो है बच्चों ये समय अंतराल को व्यक्त कर रहा है। और जहाँ तक डेल्टा वी का सवाल है बच्चों, it is basically change in velocity. ये चेंज इन वेलोसिटी है, वेग में परिवर्तन है। ओके, और यहाँ पर अब हम बात करें बच्चों तो जो इसकी यूनिट के बारे में, अगर हम इसकी यूनिट के बारे में बात करें तो इसकी यूनिट क्या होगी। देखिए वेलोसिटी की यूनिट क्या होती है, हम वेलोसिटी की यूनिट जानते हैं मीटर पर सेकंड होती है, किलोमीटर पर आवर होती है, मीटर पर मिनट होती है, तमाम तरह की अलग अलग यूनिट हो सकती है। जो मोस्ट पॉपुलर यूनिट होती है अनडाउटेडली बच्चों वो मीटर पर सेकेंड होती है। सो वेलोसिटी, अगर वेलोसिटी की यूनिट मीटर पर सेकेंड है, अगर वेलोसिटी की यूनिट मीटर पर सेकंड है बच्चों तो चेंज इन वेलोसिटी की यूनिट भी मीटर पर सेकंड होगी। और टाइम की यूनिट जहां तक है बच्चों तो टाइम की यूनिट है सेकंड। वेलोसिटी की यूनिट क्या है, मीटर पर सेकंड, और टाइम की यूनिट क्या है बच्चों, सेकंड। सो उस आधार पर इसकी यूनिट क्या आ जाएगी, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसकी यूनिट आ जाएगी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। एक बार फिर से समझा देता हूँ। देखिए वेलोसिटी, वेलोसिटी की यूनिट क्या थी, मीटर पर सेकंड, तो चेंज इन वेलोसिटी की यूनिट भी वही होगी, और टाइम की यूनिट होती है सेकंड, तो उस आधार पर इसकी यूनिट होगी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और even you can also say it is kilometre per hour square. So these are the popular units of acceleration. हमने, हम, हम जो न्यूमेरिकल्स करेंगे उसमें हम देखेंगे सबसे ज़्यादा जो हमें यूज़ में आएगी बच्चों वो ये वाली यूनिट आएगी। एज सच एक्सीलरेशन की यूनिट हमने देखी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर या फिर किलोमीटर पर आवर स्क्वायर, या इवन आप बोल सकते हैं इसको सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर, या आप बोल सकते हैं मीटर पर मिनट स्क्वायर। बेसिकली न्यूमरेटर में आपको क्या लिखना है, न्यूमरेटर में आपको डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट की यूनिट लिखनी है, और डिनोमिनेटर में आपको स्क्वायर ऑफ टाइम की यूनिट रखनी है। स्क्वायर ऑफ टाइम मतलब सेकंड में हो सकता है, मिनट में हो सकता है, आवर में हो सकता है, डे में हो सकता है, मंथ में हो सकता है, ईयर में हो सकता है। ठीक है बच्चों। सो ये हमारे पास में क्या होता है, ये हमारे पास में टाइम डिस्टेंस को कैलकुलेट करने के डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स हैं, और ये हमारे पास में टाइम को कैलकुलेट करने के डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स हैं। तो इस तरीके से आपके पास में आता है बच्चों एक्सिलरेशन, और एक्सिलरेशन जैसे वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है बच्चों, वैसे ही एक्सिलरेशन भी जो है it is also a vector quantity. जो त्वरण होता है बच्चों वो एक सदिश राशि होती है, it is a vector quantity. और वेक्टर क्वांटिटी को मैं पहले ही बता चुका हूँ, वेक्टर क्वांटिटी को हम एरो लगाकर रिप्रेजेंट किया करते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दे लीजिए, एक्सिलरेशन जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। अब अगर वो वेक्टर क्वांटिटी है तो लाजमी है बच्चों उसकी कुछ ना कुछ डायरेक्शन भी होगी, है ना। अगर वेक्टर क्वांटिटी है तो भाई मैग्नीट्यूड होगा, और magnitude as as you know that it is measured in unit metre per second square kilometre per hour square. अब वो वेक्टर क्वांटिटी है तो उसकी कुछ डायरेक्शन होगी। And what is the direction of acceleration, that what I am telling you, direction of acceleration, direction of acceleration is same as that of as same as that of change in velocity, as that of change of velocity. जो वेलोसिटी के चेंज की डायरेक्शन है, जो वेलोसिटी के चेंज की डायरेक्शन है बच्चों, वही डायरेक्शन किसकी होगी, एक्सेलरेशन की होगी। You can see direction of acceleration is same as that of change of velocity.
तो ये एक बहुत काम की बात आप लोगों ने देखी कि वो वेक्टर क्वांटिटी, कई लोग बोलते हैं एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या, जो वेलोसिटी की डायरेक्शन है। नहीं बच्चों, एक्सेलरेशन की डायरेक्शन वो नहीं होती जो वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है। एक्सेलरेशन की डायरेक्शन वो होती है जो वेलोसिटी के चेंज की डायरेक्शन होती है। तो ये हम लोगों ने काम की बात देखी। अच्छा, अब एक्सेलरेशन तो हम लोगों ने देखा, it is defined as rate of change of velocity with respect to time, समय के सापेक्ष वेग में परिवर्तन की दर, उसे हम बोलते हैं एक्सेलरेशन। और यहाँ पर डेल्टा वी जो था बच्चों वो चेंज इन वेलोसिटी था, और डेल्टा टी जो था बच्चों वो टाइम इंटरवल था। अब ये जो एक्सेलरेशन है इसे भी हम दो तरीके से लिख सकते हैं। This, this can also be classified into two ways. जैसा अभी आप लोगों ने देखा था वेलोसिटी के बारे में, दो तरह की वेलोसिटी देखी थी, एवरेज वेलोसिटी और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। बिल्कुल वैसे ही बच्चों यहाँ पर यदि मैं एक्सेलरेशन के बारे में बोलना चाहूँ तो एक्सेलरेशन भी दो तरह का होगा। एक होगा हमारे पास में एवरेज एक्सेलरेशन, और एवरेज एक्सेलरेशन जो होता है बच्चों वो किस तरह से डिफाइंड होगा, यहाँ पर देखिए, we are talking about average acceleration which is given by net change in velocity upon net time interval. Numerator में आपको क्या लिखना है, न्यूमरेटर में आपको लिखना है नेट चेंज इन वेलोसिटी, जितना वेलोसिटी में नेट चेंज आया। What I mean to say, देखिए अगर हम बोलें तो वो किसके बराबर होगा, ये जो एक्सेलरेशन एक्चुअली ये जो फार्मूला आपने लिखा है ये फार्मूला किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, it is representing, uh, average acceleration. ये एवरेज एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और एवरेज एक्सेलरेशन किसके बराबर, नेट चेंज इन वेलोसिटी। यहाँ पर जो डेल्टा वी है, जो डेल्टा वी है बच्चों वो क्या है यहाँ पर, डेल्टा वी है यहाँ पर नेट चेंज इन वेलोसिटी, और जो डेल्टा टी है वो है बच्चों नेट टाइम इंटरवल। फिर से देख लीजिए, delta T is representing net time interval और डेल्टा वी जो है बच्चों it is net change in velocity. Net change in velocity मतलब क्या, सिंपल सी बात, V F minus V I upon delta T, V I minus V F. और वी आई और वी एफ तो मेरे ख्याल से आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पर वी आई क्या है बच्चों, वी आई है यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी। मैं लिख देता हूँ, चलिए, here V I is representing initial velocity. यहाँ पर ये जो है बच्चों ये कौन सी वेलोसिटी है, ये इनिशियल वेलोसिटी है। इसी प्रकार से जो वी एफ है it is representing final velocity. ये इनिशियल वेलोसिटी थी पहले वाली, और ये वाली जो वेलोसिटी आप देख रहे हैं बच्चों ये है फाइनल वेलोसिटी, यानी कि प्रारंभिक, सॉरी अंतिम वेग। तो इस तरीके से आपके पास में क्या आ जाता है बच्चों, एक्सेलरेशन आ जाता है। ओके, और अभी हमने जो एक्सेलरेशन निकाला बच्चों वो कैसा एक्सेलरेशन निकाला, वो हमने एवरेज एक्सेलरेशन निकाला, औसत त्वरण निकाला। ठीक है, अब अगर मुझे दूसरा एक्सेलरेशन निकालना हो किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर, किसी पर्टिकुलर मूवमेंट पर यदि मुझे एक्सेलरेशन निकालना है बच्चों, तो उससे हम क्या बोलेंगे, उससे हम बोलेंगे इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन कैसे, किसी पर्टिकुलर मूवमेंट पर। जैसे मैंने आपको बताया था स्पीडोमीटर का एग्जांपल बताया था मैंने कि जिस समय मैंने गाड़ी के स्पीडोमीटर की तरफ देखा उस समय गाड़ी की स्पीड कितनी है मुझे वो बताता है। अब उसको देखने में मुझे कितना टाइम लगा, शायद वन सेकंड, शायद टू सेकंड, शायद वन बाय टू सेकंड, शायद वन बाय टेन सेकंड, किसी को वन बाय हंड्रेड, किसी को वन बाय थाउजेंड, अलग अलग केस में अलग अलग लगेगा। कुल मिलाकर यह है कि देखने में एक बहुत ही अल्प समय लगेगा, इट इज़ वेरी स्मॉल, है ना। सो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? बिल्कुल वैसे ही जैसे हम लोगों ने एवरेज वेलोसिटी के बारे में बात करी थी और बाकायदा हम लोग उस पर न्यूमेरिकल भी कर चुके हैं, तो मुझे नहीं लगता कि मुझे आपको बहुत ज़्यादा उसमें समझाने की जरूरत है। इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन का मतलब क्या होगा? यदि मैंने टाइम इंटरवल को बहुत छोटा कर दिया, अगर मैंने टाइम इंटरवल को बहुत छोटा कर दिया तो बहुत छोटे से टाइम इंटरवल में बच्चों जो एवरेज एक्सेलरेशन होगा, बहुत छोटे से टाइम इंटरवल में जो एवरेज एक्सेलरेशन होगा, उस एक्सेलरेशन को हम क्या बोलेंगे? इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। यहाँ पर ये एल I am का मतलब आप जानते हैं, इसका मतलब क्या होता है बच्चों? एल I am का मतलब मैं आपको बता चुका हूँ, लिमिट which says जो डेल्टा टी है वो क्या है बच्चों? It tends, it tends to zero, वो जीरो के बहुत ही क्लोज है। जो टाइम इंटरवल है बच्चों वो जीरो के काफ़ी क्लोज है, तो जीरो के काफ़ी क्लोज होने पर जो एवरेज एक्सेलरेशन आएगा, ये ले लीजिए साहब, हाँ, मैंने ये ले लिया यहाँ पर डेल्टा, ये किसके बराबर होगा? It will be equals to delta V upon delta T. ये एवरेज एक्सेलरेशन है और एवरेज एक्सेलरेशन जो होगा बच्चों वो किसके बराबर होगा? Average acceleration delta V upon delta T के बराबर था। अगर आपने टाइम इंटरवल को काफ़ी छोटा कर दिया तो उस समय जो एक्सेलरेशन होता है वो कहलाता है इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट का एक्सेलरेशन। और मैं आपको बता चुका हूं कि अगर अगर हम अगर किसी क्वांटिटी के डिफरेंस को, उसके चेंज को हम बहुत ही छोटा हो तो उस केस में हम उसे किससे रिप्रेजेंट करते हैं? डी से। तो ये लीजिए एस एस टाइम इंटरवल क्या था? डेल्टा टी, पर मैं अब टाइम इंटरवल को किससे रिप्रेजेंट करूंगा बच्चों? डी टी से। और अगर टाइम इंटरवल काफ़ी छोटा है तो लाजमी है उसमें जो वेलोसिटी में जो चेंज आएगा वो भी काफ़ी छोटा होगा, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों? This will be equals to D V. Hope आप लोगों को सब समझ में आया होगा, क्योंकि मुझे, मुझे नहीं लगता कि मुझे इसको यहाँ पर ज़्यादा घसीटने की जरूरत है। जैसा मैंने पोजीशन टाइम के टाइम, आपको मैंने स्पीड वेलोसिटी के टाइम पर बहुत बार बार इसको बार बार बोला था, यहाँ पर इतना जरूरत नहीं है क्योंकि हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं और उस पर न्यूमेरिकल्स भी कर चुके हैं, तो अब पिक्चर जो अपने थोड़े जाले जो होंगे वो थोड़े साफ हो चुके होंगे। यदि मैं किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर एक्सेलरेशन निकालता हूं, if I calculate acceleration at any particular instant, तो वो मेरे को जो मिलता है बच्चों वो मिलता है इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। और वो कैसे निकाला जाता है? If time interval is reduced to very small, अगर टाइम इंटरवल को बहुत छोटा कर दिया जाए, अगर टाइम इंटरवल को काफ़ी छोटा कर दिया जाए, ये देखिए, तो एवरेज एक्सेलरेशन अगर बहुत छोटे टाइम इंटरवल के लिए लिया जाए, और एवरेज एक्सेलरेशन क्या होता है? Delta V upon delta T, बशर्ते टाइम इंटरवल बहुत छोटा हो, और बहुत छोटे टाइम इंटरवल को हम डेल्टा टी से नहीं डी टी से रिप्रेजेंट करेंगे। और अगर टाइम इंटरवल काफ़ी छोटा है तो उसमें चेंज इन वेलोसिटी भी डेल्टा we नहीं बहुत छोटी डी वी हो जाएगी। और इस तरीके से आपके पास में क्या आ जाएगा बच्चों? एक्सेलरेशन। यहाँ पर ये मैंने जो एरो बनाए हैं वो सब ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि जो वेलोसिटी है, जो एक्सेलरेशन है, वो सभी कौन सी क्वांटिटीज है बच्चों? They all are vector quantity. तो चलिए हम लोग इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं और मैं आपको यहाँ पर काम की बात बताता हूँ। देखिए जो एक्सेलरेशन आया है आपके पास में, एक्सेलरेशन किसके बराबर आया बच्चों? एक्सेलरेशन जो आया है बच्चों it is equal to d v upon d t, यानी कि चेंज इन वेलोसिटी, है ना। एक्सेलरेशन जो है बच्चों वो d v upon d t के बराबर आया है। और यहाँ पर हम एक बात समझें जरा, ये जो d v upon d t के बराबर आया है, इसका मैं एक और फार्मूला आपको बना के बताता हूँ। देखिए हम लोग एक बात जानते हैं कि जब मैं पोजीशन का डिफ्रेंशिएशन करता हूँ, जब मैं पोजीशन का डिफ्रेंशिएशन करता हूं तो मुझे वेलोसिटी मिलती है। हम जानते हैं जब मैंने पोजीशन को डिफ्रेंशिएट किया तो मुझे वेलोसिटी मिली, और अभी आपने देखा कि अगर आपने वेलोसिटी को डिफ्रेंशिएट किया तो आपको क्या मिला बच्चों? एक्सेलरेशन। फिर से गौर कीजिए, हम लोग ये जानते हैं कि जब मैं पोजीशन को डिफ्रेंशिएट करता हूं तो मुझे वेलोसिटी मिलती है, और वेलोसिटी को डिफ्रेंशिएट करता हूं तो मुझे एक्सेलरेशन मिलता है। मतलब कुल मिलाकर मैंने पोजीशन को एक बार फिर दो बार, मैंने पोजीशन को कितनी बार डिफ्रेंशिएट किया बच्चों? दो बार। पोजीशन को मैंने दो बार डिफ्रेंशिएट किया तो मुझको मिल गई एक्सेलरेशन। सो एक्सेलरेशन का दूसरा फार्मूला ये भी बनाया जा सकता है, it can also be said as d square s upon d t square. मैं समझ सकता हूँ कुछ कुछ लोगों के जहन में अभी ये बात नहीं घुसी होगी कि मैंने ये क्या कहा, ये क्या हुआ, अभी पिक्चर क्लियर नहीं हुई होगी, पर पिक्चर बहुत जल्दी क्लियर हो जाएगी बच्चों जब हम इस पर न्यूमेरिकल्स को देखेंगे। बट अभी के लिए मैं एक बात आपको बताऊँ, देखिए पोजीशन को डिफ्रेंशिएट करा तो वेलोसिटी मिली, वेलोसिटी को डिफ्रेंशिएट किया तो एक्सेलरेशन मिला। मतलब पोजीशन को एक बार फिर दो बार, पोजीशन को मैंने दो बार डिफरेंशिएट किया, इसलिए मुझको क्या मिल गया बच्चों? एक्सेलरेशन। तो ये क्या होगा? D square s upon d t square, this will give you the acceleration. तो एक्सेलरेशन का एक फार्मूला आपके पास में ये था, एक्सेलरेशन का दूसरा फार्मूला आपके पास में ये भी बनकर आ गया। एक और बात मैं यहाँ पर बताता हूँ बच्चों, जरा गौर कीजिए, ए बराबर कितना है? ए बराबर है d v upon d t. देखिए ए बराबर है d v upon d t. अब d v upon d t को हम लिख सकते हैं d v upon d s into d s upon d t. ये गौर कीजिए, देखिए ए बराबर क्या है बच्चों? D v upon d t, and d v upon d t को मैंने क्या करा, डी एस से डिवाइड किया और डी एस से ही मल्टीप्लाई किया। D v upon d t था, आपने डी एस से डिवाइड किया और डी एस से आपने मल्टीप्लाई कर दिया। और ये देखिए d v upon d s तो बच्चों चलिए ठीक है d v upon d s है, और इसके बारे में आप जानते हैं जो d S upon d t है, rate of change of position जो होता है बच्चों विद रिस्पेक्ट टू टाइम, वो क्या होता है? वेलोसिटी होती है। Rate of change of position with respect to time जो होता है बच्चों वो वेलोसिटी होती है। सो एक्सेलरेशन का एक फार्मूला आपके पास में क्या आ गया, d v upon d t, दूसरा formula d square s upon d t square, और ये इसका तीसरा फार्मूला हो गया। मैं समझ सकता हूं कि थोड़ा सा आ, किसी किसी के जहन में आएगा कि अरे यार ये क्या चल रहा है, कुछ क्लियर नहीं हो पा रहा है। लेकिन बच्चों पहले जैसे मैं आपको बताऊं, मैंने पहले भी आपसे कहा था जब हमने अभी स्पीड ऑफ वेलोसिटी पढ़ी थी, तो ये क्या थ्योरी फंडामेंटल फार्मूले वार्मूले जितने मर्जी पढ़ लीजिए, मज़ा नहीं आता, वो कॉन्फिडेंस डेवलप नहीं होता जब तक हम लोग इससे कुछ सम्स नहीं कर लेते। पर अभी हम लोग पहले एक बार कुछ थोड़ी अप्रोच बना लें, thereafter we shall go for solving numericals. और जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई भी बात आपके लिए अनभिज्ञ ऐसी रह जाएगी जो आपके लिए अननोन हो। Very very easily you will come to know about each and everything what I am talking about.
Acceleration dv upon dt है, rate of change of velocity with respect to time है, और वेलोसिटी आपने डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट किया, वेलोसिटी मिली, वेलोसिटी को डिफरेंशिएट किया, एक्सेलरेशन मिला, मतलब आपने डिस्प्लेसमेंट को दो बार डिफरेंशिएट किया। You have differentiated two times. Here जो d square है, it is representing that displacement is going to be differentiated two times for getting acceleration, and this is formula for, uh, acceleration. मैंने ds से डिवाइड किया, ds से मल्टीप्लाई करा, ds upon dt जो होता है बच्चों वो वेलोसिटी होता है। So this is third identity for calculation of the acceleration. तो ये तीनों जो है बच्चों वो आपके पास में एक्सेलरेशन के फार्मूले बनकर आ गए। हमने देखा ये एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसकी डायरेक्शन जो होती है बच्चों वो वो ली जाती है जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी में चेंज आ रहा है। अब यहाँ पर लगे हाथों हम एक और काम की बात बोले। देखिए ए बराबर क्या बच्चों, ए बराबर है d v upon d t, यानी rate of change of velocity, ठीक है। अब आपको पता है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि अगर ए को डिफ्रेंशिएट करके बी मिलता है तो बी को डिफ्रेंशिएट करके ए मिलेगा। ये हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि अगर मैंने ए को डिफ्रेंशिएट किया और मुझे बी मिला तो बी को डिफ्रेंशिएट करके, सॉरी ए को डिफ्रेंशिएट करके अगर बी मिला तो बी को इंटीग्रेट करके मुझे ए मिलता है। डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन दोनों एक दूसरे के विपरीत होते हैं, ये सारी कहानी हम लोग देख चुके हैं। तो उसी आधार पर बता रहा हूँ बच्चों, यदि मैंने क्या कर दिया, एक्सिलरेशन को इंटीग्रेट कर दिया, if I integrate acceleration, T one क्या है बच्चों, टी वन है इनिशियल टाइम, टी टू क्या है फाइनल टाइम, इसे लोअर लिमिट अपर लिमिट और ए क्या है एक्सेलरेशन। सो डेल्टा we जो है बच्चों, this will give you change in velocity. ये क्या देगा आपको, चेंज इन वेलोसिटी। एक्सेलरेशन को इंटीग्रेट कर देने से, ध्यान दीजिए, अगर आपने एक्सेलरेशन को इंटीग्रेट किया बच्चों तो आपको मिलेगी वेलोसिटी में चेंज। कुछ लोग बोलते हैं एक्सेलरेशन को इंटीग्रेट किया तो वेलोसिटी मिलती है, वेलोसिटी नहीं मिलती है बच्चों, वेलोसिटी में चेंज मिलता है। जैसे मैं आपको वहां पर याद दिलाऊं, जब हम वेलोसिटी को, हम जब पोजीशन को डिफ्रेंशिएट करते थे तो आपको वेलोसिटी मिलती थी, पोजीशन को डिफ्रेंशिएट करते थे तो आपको वेलोसिटी मिलती थी, और वेलोसिटी को इंटीग्रेट करते थे, वेलोसिटी को आप इंटीग्रेट करते थे तो आपको चेंज इन पोजीशन यानी कि डिस्प्लेसमेंट मिलता था। अगर आपने वेलोसिटी को इंटीग्रेट कर दिया तो आपको क्या मिलती थी बच्चों, आपको मिला करती थी डिस्प्लेसमेंट, चेंज इन पोजीशन मिला करती थी। बिल्कुल वैसी ही बात मैं यहाँ पर कर रहा हूं। अगर आपने क्या कर दिया, अगर आपने एक्सेलरेशन को इंटीग्रेट कर दिया तो आपको मिल जाएगा वेलोसिटी का चेंज। ये एक बहुत काम की बात देखी हम लोगों ने इसमें। और मैं आपको एक और मुद्दे की बात बताता हूं बच्चों, जो बहुत कॉमनली नोन क्वेश्चन है, जो आपको हर पुस्तक में लिखे हुए मिल जाएंगे। क्या कि अगर कभी किसी बॉडी का, अ, एक्सेलरेशन बराबर क्या है, डीवी अपॉन डी टी। अभी यहाँ पर जरा ध्यान दीजिए, ए बराबर है बच्चों क्या, डीवी अपॉन डी टी, है ना। अब अगर क्या हो, अगर वेलोसिटी जो है बच्चों, अगर वो कांस्टेंट है, अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो आप जानते हैं किसी भी कांस्टेंट का जो डिफरेंशिएशन होता है वो कितना होता है बच्चों, जीरो होता है। अगर वेलोसिटी किसी बॉडी की कांस्टेंट है तो वेला-, अ, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो होता है। हम डिफरेंशिएशन में पढ़ चुके हैं। तो इस केस में एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा।
इस केस में जो एक्सेलरेशन है बच्चों वो कितना हो जाएगा? Zero. So when a body is moving with constant velocity, अगर कोई बॉडी बच्चों कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है, नियत वेग से चल रही है, तो उस केस में जो उसका एक्सेलरेशन होता है वो जीरो होता है। अगर किसी बॉडी, किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी बिल्कुल कांस्टेंट बनी हुई है, नियत बनी हुई है, तो उसका एक्सेलरेशन कितना होगा? जीरो। और हम जानते हैं कि अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो ऐसा जो motion होता है बच्चों उसे हम क्या बोला करते हैं? Uniform motion. We use to call it uniform motion. क्या बोलते हैं इसको हम लोग? हम uniform motion बोलते हैं। तो uniform motion वो motion होता है बच्चों जिसमें एक्सेलरेशन नहीं होता। Uniform motion के हम एक और डेफिनेशन बना सकते हैं कि uniform motion is a motion in which there is no acceleration. अगर, अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो हम जानते हैं उसे uniform motion बोलते हैं, और अगर वो कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो, और अगर कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो तो जो एक्सेलरेशन होगा बच्चों वो भी जीरो होगा। तो अगर बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है तो उसका एक्सेलरेशन जीरो होगा। यहाँ पर दो तीन चीज़ें और आ, पूछी जाती हैं, दिमाग में आती हैं। आ, मैं आपको बताता हूँ कि अगर इसका रिवर्स लूँ, इसका इन्वर्स लूँ मैं अगर, कि अगर किसी बॉडी का एक्सेलरेशन जीरो है, अगर किसी बॉडी का क्या है बच्चों, अगर किसी बॉडी का एक्सेलरेशन जीरो है तो क्या उसकी वेलोसिटी भी जीरो होगी? ये क्वेश्चन बना करता है दिमाग में, दिमाग में या पुस्तकों में आपको लगभग हर बुक में मिल जाएगा। When the acceleration of a particle is zero, is it necessary कि उसकी वेलोसिटी भी जीरो हो? क्या ये जरूरी है? तो ऐसा जरूरी नहीं है बच्चों। अगर एक्सेलरेशन जीरो है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वेलोसिटी जीरो होगी। अगर एक्सेलरेशन जीरो है तो इसका मतलब ये होगा बच्चों कि dv upon D T equals to zero होगा। अरे भाई ए बराबर क्या है? dv upon D T, और ए बराबर जीरो तो dv upon D T zero. और दो क्वांटिटीज का रेशो जीरो कब होता है? जरा गौर कीजिए, दो क्वांटिटीज का रेशो जीरो कब होगा? जब उसका न्यूमरेटर जीरो हो, और न्यूमरेटर जीरो मतलब dv zero मतलब चेंज इन वेलोसिटी जीरो, और चेंज इन वेलोसिटी जीरो मतलब वेलोसिटी क्या होगी बच्चों? कांस्टेंट होगी। वेलोसिटी क्या होगी? कांस्टेंट होगी। तो ये ध्यान दीजिए, अगर किसी बॉडी की वेलोसिटी कांस्टेंट है तो उसका एक्सेलरेशन जीरो है और उसे हम uniform motion कहते हैं। और इसका उल्टा, यदि एक्सेलरेशन जीरो है तो उसका मतलब होगा बच्चों वेलोसिटी कांस्टेंट है। If acceleration is zero it means that velocity is constant, not zero. कुछ लोग बोलते हैं कि अगर क्या यह जरूरी है कि अगर एक्सेलरेशन जीरो हो तो वेलोसिटी भी जीरो होगी? ऐसा नहीं है। अगर एक्सेलरेशन जीरो है तो इसका मतलब ये बच्चों की वेलोसिटी कांस्टेंट है, एक बात ठीक है। फिर वो कुछ भी हो सकती है, वो कांस्टेंट में हो सकता है, वो 5 मीटर पर सेकंड हो, वो 10 मीटर पर सेकंड हो, वो 20 मीटर पर सेकंड हो। जैसे ये देखिए, ये ऑब्जेक्ट है, अभी यहाँ पर इसका एक्सेलरेशन भी जीरो और वेलोसिटी भी जीरो है, वेलोसिटी भी जीरो और एक्सेलरेशन भी जीरो है, ठीक है। लेकिन मैं आपको एक बहुत काम की बात बताता हूँ, जब किसी ऑब्जेक्ट को आप फेंकते हैं, आपने वर्टिकली ऊपर फेंका, तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर जाकर आप जानते होंगे जो टॉप मोस्ट पॉइंट होता है, जब भी कभी हम किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो करते हैं ऊपर की तरफ तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर उसकी वेलोसिटी जीरो होती है बच्चों, लेकिन टॉप मोस्ट पॉइंट पर उसका एक्सेलरेशन जीरो नहीं होता। टॉप मोस्ट पॉइंट पर उसका एक्सेलरेशन जो है वो जीरो नहीं होता।
ओके, और इसी प्रकार से, इसी प्रकार से यदि हम आगे चल के पढ़ेंगे हम लोग simple harmonic motion, we shall study simple harmonic motion. Simple harmonic motion जो है बच्चों, ये देखिए, ये जैसे ये ओ है, ये आर है, एस है, कोई ऑब्जेक्ट जो है बच्चों जब वो टू एंड फ्रो मोशन करता है, अभी के लिए मैं सिर्फ इतना बताऊं आपको, जब टू एंड फ्रो, इधर उधर की गति हिंदी में जिसे कहा जाता है, एस पर था आर पे गया, फिर एस पर आया, फिर आर पे गया, फिर एस पर आया, तो ये जो मोशन होता है बच्चों ये सिंपल हार्मोनिक मोशन होता है। और आप इसमें पाएंगे कि जो ये जो पोजीशन होती है ओ, इस ओ को हम बोला करते हैं मीन पोजीशन। ध्यान दीजिए, इस ओ को हम बोला करते हैं बच्चों मीन पोजीशन। और मीन पोजीशन पर आप एक बात पाएंगे कि जो मीन पोजीशन होती है बच्चों वहाँ एक्सीलरेशन जीरो होता है। मीन पोजीशन पर एक्सीलरेशन जीरो होता है, बट वेलोसिटी जो होती है बच्चों वो नॉन जीरो होती है। जबकि जो आर और एस आपको दिखाई दे रही हैं, आर और एस जो है बच्चों, इन्हें हम बोला करते हैं एक्सट्रीम पोजीशंस। इन्हें हम क्या कहा करते हैं, these are known as extreme position. और एक्सट्रीम पोजीशंस पर you will find कि जो वेलोसिटी है वो जीरो होगी। एक्सट्रीम पोजीशन पर जो वेलोसिटी होगी बच्चों वो जीरो होगी, लेकिन, लेकिन यहाँ पर एक्सीलरेशन जो होगा बच्चों वो नॉन जीरो होगा, वो नॉन जीरो होगा। एक्चुअली मैं आपको बता दूं, एक सिंपल सा फंडा बता रहा हूं आपको, जहां कहीं कोई पार्टिकल अपने मोशन की डायरेक्शन को एग्जैक्टली 180 डिग्री से रिवर्स मारती है, जहां कहीं वो रिवर्स मारती है वहां पर आप पाएंगे कि वेलोसिटी हमेशा जीरो होती है। जैसे आप देखिए, जब मैंने इस पेन को ऊपर फेंका, जब मैंने इस पेन को ऊपर फेंका तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर जाने से पहले ये पेन ऊपर जा रहा है और उसके बाद ये पेन नीचे आ रहा है, तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर इसने मोशन की डायरेक्शन को रिवर्स कर दिया, वेलोसिटी जीरो हो गई। ठीक उसी प्रकार से ये एस से आर तक गया और आर से फिर रिवर्स हो गया, तो जहां ये रिवर्स करेगा वहां पर वेलोसिटी कितनी होगी बच्चों, जीरो होगी। ये सिंपल सा एक टूल है, एक सिंपल सा फंडामेंटल है। When the object reverses its direction of motion exactly by 180 degree, then velocity at that particular instant would become zero. उस पर्टिकुलर जगह पर जो यूं कहा जाए इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जो होगी बच्चों वो जीरो होगी। और ये जरूरी नहीं होता कि किसी जगह पर अगर वेलोसिटी जीरो हो तो एक्सीलरेशन भी जीरो हो, और किसी जगह पर अगर एक्सीलरेशन जीरो हो तो वेलोसिटी भी जीरो हो, ऐसा जरूरी नहीं है, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो एक बार फिर देख लेते हैं, अगर देखिए बच्चों किसी बॉडी की वेलोसिटी चेंज हो रही है, टाइम के साथ में चेंज हो रही है, तो वो मोशन कहलाता है non uniform motion, जो कि प्रैक्टिकली ऐसा ही मोशन मिलता है। It is very difficult to keep the velocity constant because velocity can be change even by the change of direction, by the change of magnitude और by the change of both. अगर मान लीजिए अभी ऐसे जा रही थी, स्पीड बढ़ गई तो वेलोसिटी चेंज हो गई, अगर मान लीजिए डायरेक्शन चेंज कर दी तो वेलोसिटी चेंज हो गई, और अगर दोनों में चेंज आ गया तो भी वेलोसिटी चेंज हो गई बच्चों। और अगर वेलोसिटी में चेंज आया तो हम बोलते हैं कि वो non uniform motion है, उससे हम बोलते हैं एक्सेलरेशन है। और एक्सेलरेशन किस तरह से डिफाइंड होता है? It is defined as rate of change of velocity, rate of change of velocity, and this change has to be taken with respect to time. और वो वेक्टर क्वांटिटी है जिसकी डायरेक्शन वही होगी जो वेलोसिटी के चेंज की डायरेक्शन होगी।
और उसी वही डायरेक्शन होगी जो वेलोसिटी के चेंज की डायरेक्शन होगी, उसकी यूनिट बच्चों मीटर पर सेकंड स्क्वायर या किलोमीटर पर आवर स्क्वायर वगैरह वगैरह होगी। और आ, हमने देखा ये एवरेज एक्सीलरेशन है which is given by change in velocity upon time interval. और किसी मूवमेंट पर अगर आपको एक्सीलरेशन निकालना है तो उसे आप बोलते हैं इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन, जो कि ऐसे निकलेगा। और अगर आपने वेलोसिटी को इंटीग्रेट कर दिया तो सॉरी एक्सीलरेशन को यदि आपने इंटीग्रेट कर दिया तो आपको चेंज इन वेलोसिटी मिल जाएगी। हम न्यूमेरिकल्स देखेंगे तो हमको और अच्छे से क्लियर होगा। जो दो कॉमन क्वेश्चन थे वो मैंने आपको बताए हैं कि अगर वेलोसिटी किसी मोमेंट पर जीरो है तो इट इज नॉट नेसेसरी कि एक्सीलरेशन भी जीरो होगा, और अगर किसी मोमेंट पर एक्सीलरेशन जीरो है तो वेलोसिटी जीरो हो, जरूरी नहीं है। ये कुछ उदाहरण हैं जिनमें हमने देखा कि यहाँ वेलोसिटी जीरो थी पर एक्सीलरेशन जीरो नहीं था। ये ऐसा उदाहरण था जहाँ एक्सीलरेशन जीरो था पर वेलोसिटी जीरो नहीं थी।